हेलो एंड welcome, मैं रंजीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल GYANDAYINI एजुकेशनल ट्रस्ट पर। देखिए, इस सीरीज़ में हम यहाँ पर देख रहे थे INDIAN POLITY, जो LAXMIKANT जी की किताब से ली गई है और ये महत्वपूर्ण है आपकी सभी परीक्षाओं के लिए, UPPSC से संबंधित, UPSC से संबंधित, UPSSSC से संबंधित, या जहाँ कहीं भी पॉलिटी का सेक्शन आपकी परीक्षा में आता है, हर दिशा से महत्वपूर्ण होगी आपके लिए। तो इसके पहले वाले सेशन में हमने देखा था basic structure of the our of our constitution, संविधान का मूलभूत ढांचा, संविधान का, का जो बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो उसके बारे में हमने सब कुछ जान लिया था। उससे संबंधित सभी वाद, सभी केस पर हमने डिस्कशन किया हुआ था। तो अगर आपने ना देखा हो तो जाइए, बीस मिनट के आसपास का वो सेशन है, उसको देख लीजिए प्लेलिस्ट में जा करके। तब आज हम जो उसका ऑब्जेक्टिव करने जा रहे हैं वो काफ़ी ईजी लगेगा और आप आगे पाएंगे किसी परीक्षा में कोई क्वेश्चन इससे संबंधित आप गलत नहीं करने वाले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा हमारे साथ। देखिए, आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन्हें भारतीय संविधान के मूल ढांचे का अंग माना जाता है? ठीक है, मूल संरचना का अंग मानेंगे। तो गणतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक, संविधान का संघीय रूप, पंथ निरपेक्ष, ये सब तो बिल्कुल माना जाएगा। तो पहला, दूसरा, चौथा तो ऐसे सही है। तीसरा भी हद तक सही था, लेकिन इसको ध्यान से सुनिएगा, मूल अधिकारों एवं राज्य के निर्देशक सिद्धांतों के बीच विभाजन छोड़ करके यदि संतुलन की बात लिखी होती तो ये मूल ढांचे का अंग मान लिया जाता। ठीक है, तो यहाँ विभाजन लिखा है इसलिए ये नहीं, अर्थात एक, दो एवं चार सही हो जाएगा। दो नंबर क्वेश्चन है, कथन एक, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान में संशोधन की शक्ति के अंतर्गत संविधान के मूल ढांचे में परिवर्तन शामिल नहीं है। तो यही तो चैप्टर का थीम है, हेडिंग है कि संसद संविधान में परिवर्तन कर सकती है तीन सौ अड़सठ के तहत, लेकिन मूल ढांचे से छेड़छाड़ करने की शक्ति उसके पास नहीं है। ठीक है, तो ये तो सही हो गया। समत्व का अधिकार संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा नहीं, ऐसा नहीं, समत्व का अधिकार मूल ढांचे का हिस्सा है, समता का अधिकार। ठीक है, तो कथन एक सही है, कथन दो असत्य है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। तीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति के संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत प्रदान की गई। तो कल कई बार बात हो रही थी स्टार्ट में ही, देखिए चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर का जिक्र किया गया है। ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। चार नंबर और अगला क्वेश्चन, किस मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय ने पहली बार निर्णय दिया कि संसद द्वारा संविधान के मूल ढांचे में कोई संशोधन नहीं किया जा सकता? शंकरी प्रसाद, गोलकनाथ, केशवानंद भारती और मिनर्वा मिल। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूँ। कल मैंने इसको बहुत ही बृहत्तम रूप में समझाया हुआ है, स्पष्ट और अस्पष्टतम रूप में कह सकते हैं समझाया है। तो आप इसका उत्तर देंगे तो मैं समझ जाऊंगा कि मैंने आप, आपने लास्ट सेशन देखा हुआ है। ठीक है, चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
ठीक है, कौन सा कथन सही है? संविधान यह स्पष्ट रूप से निर्धारित करता है कि इसका मूल ढांचा क्या है। संविधान में कहीं नहीं लिखा हुआ है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे को परिभाषित किया है, बिल्कुल नहीं किया है, विस्तृत ना ही संक्षिप्त, कोई परिभाषित नहीं किया। सी है, भारत के विधि आयोग ने भारत के महान्यायवादी की सहायता से संविधान के मूल ढांचे को परिभाषित किया, कभी नहीं, किसी भी रूप में किसी ने कहीं परिभाषित नहीं किया, बल्कि जो खास खास जजमेंट हैं कोर्ट्स के, हाई कोर्ट्स और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के, सुप्रीम कोर्ट के, वहीं से ये निकल के धीरे धीरे आ गया कि ढांचा क्या है, मूल ढांचा क्या है। ठीक है, देखिए यहाँ लिखा है डी विकल्प, ना तो सर्वोच्च न्यायालय ना ही संसद ने संविधान के मूल ढांचे को परिभाषित किया, तो यही सही है, परिभाषित कहीं नहीं है, मान लिया गया कि ये चीज़ें मुख्य हैं। ठीक है, जो प्रस्तावना के आदर्शों को परिभाषित करे वही मूल ढांचा है। निम्नलिखित में से किस संशोधन ने यह प्रावधान किया कि अनुच्छेद तेरह की कोई व्यवस्था अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत हुए किसी भी संशोधन पर लागू नहीं होगी? तो ये ऐसा बताया गया था चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम में, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर के द्वारा। सात नंबर क्वेश्चन है आपका, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संसद को मौलिक अधिकारों को वापस लेने का कोई अधिकार नहीं, क्योंकि ये क्या है, संविधान के मूल ढांचे का अंग मान लिए गए हैं। ठीक है, आठ नंबर क्वेश्चन है आपका, चलिए आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुकदमे के कारण संसद को चौबीसवां संविधान संशोधन अधिनियम पारित करना पड़ा था? ठीक है, तो जो गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य था, उसी के बाद उसी की प्रतिक्रिया स्वरूप मैंने आपको बताया था कि चौबीसवां संविधान संशोधन इंदिरा गांधी सरकार ने अधिनियमित किया था, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ, कथन एक कथन दो देना है, देखना है। संशोधन द्वारा संसद संविधान के मूल ढांचे को नष्ट नहीं कर सकती, बिल्कुल सही है। संविधान के सॉरी संशोधन के अधिकार में संविधान को निरस्त करना शामिल नहीं है। ठीक है, क्या शामिल है? बिल्कुल नहीं, संविधान को निरस्त नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो कथन दो सही है और पहले की सही व्याख्या भी कर रहा है। इस प्रकार से आपका दोनों कथन अलग अलग सत्य हैं, कथन दो कथन एक की सही व्याख्या भी कर रहा है, ऑप्शन ए। अब दस नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग, जो है आज का अंतिम प्रश्न। सर्वोच्च न्यायालय ने बयालीसवां संशोधन अधिनियम के उस प्रावधान को रद्द कर दिया जिसके चलते अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का विषय क्षेत्र इस सीमा तक विस्तृत बना दिया गया था, जिससे मौलिक अधिकारों को भी इस आधार पर संशोधन करना संभव था। अपेक्षित संख्या में राज्यों ने संशोधन को पुष्ट नहीं किया था, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, संशोधन आपात स्थिति में अधिनियमित किया गया था, ऐसा भी नहीं है। ठीक है, आपात स्थिति में तो ऐसी, हाँ था आपात स्थिति में जरूर, लेकिन इसलिए नहीं निरस्त किया गया है। संशोधन से संविधान की कोई संशोधन से संविधान की कोई मूल विशेषता विनष्ट हुई है, ठीक है, इसलिए कि मूल ढांचे को नुकसान कर रहा था। राज्यसभा ने संशोधन को निर्धारित बहुमत से, ये सब गलत है, सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। इस प्रकार आज के दस क्वेश्चन समाप्त होते हैं, छोटा सा चैप्टर, थोड़े से क्वेश्चन, लेकिन उम्मीद करता हूँ आपने अगर इसका डिटेल देखा हुआ है, फिर क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे, तो सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा इस टॉपिक से संबंधित। तो इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज आगे हम लाते रहेंगे और उम्मीद करते हैं आप लोग सहयोग देंगे तो जल्दी हमारा पॉलिटी सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। फिर चलेंगे भूगोल की तरफ और फिर देखेंगे कि नए सिरे से नए तरीके से भूगोल पढ़ा कैसे जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा सेशन, तो आप लाइक करेंगे और अगर चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, पास में लगा बेल का आइकन भी प्रेस करिए, लोगों के बीच में शेयर करिए ताकि उनको भी लाभ मिल सके। और इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। Thank you.